पांच विकेटों से तीसरा टी ट्वेंटी मैच भारत हार गया और ऑस्ट्रेलिया जीत गई। खैर, यहां पे भारत को सीरीज वाइज तो नुकसान नहीं होगा क्योंकि स्टार्टिंग के दो मैच भारत ऑलरेडी जीत चुका था। अब तीसरा मैच जीत जाता तो भारत सीधा यहां पे बायलैटरल सीरीज जीत जाता और ऑस्ट्रेलिया को हरा देता। पर यहां पे भारत ने एक मौका दिया ऑस्ट्रेलिया को जीतने का और उसके बाद चौथा जो मुकाबला होगा वहां पे भारत जीत जाएगी। यहां पे ऑस्ट्रेलिया क्लीन स्वीप से तो बच जाएगी। पर दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि इन्हीं सब के बीच जब मैच खत्म होता है तो मैथ्यू वेड, जी हां मैथ्यू वेड और कंपनी काफी अच्छा प्रदर्शन करती है, पर लेकिन उसके साथ ही यहां पे suryakumar yadav एंड कंपनी भी काफी अच्छा प्रदर्शन करती है। और यहां पे जो चूक हो गई थी suryakumar yadav से मैच के दौरान, उस पर किया है उन्होंने खुलासा। मैच के बाद बयान में उन्होंने सारी बातें बताई। तो चलिए हम आपको ले चलते हैं suryakumar yadav के स्टेटमेंट पे कि आखिर उन्होंने मैच के बाद क्या कहा। प्लान मैक्सवेल को जल्द से जल्द आउट करने का था। इतनी अधिक ओस के साथ 222 रन डिफेंड करने के लिए गेंदबाजों के लिए कुछ देना होगा। ऑस्ट्रेलिया हमेशा से गेम में थी। लड़कों से कहा कि मैक्सवेल को जितना जल्दी हो सके आउट करने की कोशिश करो, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। ये शानदार था। अक्षर अनुभवी बॉलर है और मैंने सोचा था कि अनुभवी गेंदबाज के लिए हमेशा मौका रहता है, भले ही ओस हो, लड़कों पर गर्व है। तो साथियों, suryakumar yadav ने कहा लड़कों पर गर्व है, और हो भी क्यों ना, क्योंकि जिस तरीके से यहाँ पे भारत ने तीनों मुकाबले में, अ, फाइट बैक दिया है वो कहीं ना कहीं सराहनीय है। अनफॉर्चुनेटली तीसरा मैच हम जीत नहीं पाए, पर लेकिन भारत की तरफ से प्रदर्शन किया ऋतुराज गायकवाड़ ने, अपने जिंदगी का पहला शतक भी बनाया। तो कहीं ना कहीं अगर आप देखेंगे भारत थ्रू आउट अभी तक तीसरे मुकाबले तक काफी अच्छा खेला है और ऑस्ट्रेलिया को, अ, यहाँ पे काफी ज्यादा परेशान भी किया है। बाकी आप लोगों ने भी अगर तीसरा मुकाबला देखा और आप कितने सहमत हैं यहाँ पे suryakumar yadav के बयान से, हमें अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ साथ आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को शेयर करें। चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और देखते रहें Toofan sports.